Hello friend, welcome to my kitchen. आज मैं शेयर करने जा रही हूँ आपके साथ pede ki recipe. ना मावा, ना कंडेंस मिल्क और ना खोया, कुछ भी ज़रूरत नहीं पड़ेगा इसे बनाने के लिए। सिर्फ एक चम्मच घी से हम इसे तैयार करेंगे। बहुत ही सिंपल सा एक स्वीट का recipe है, इसे एक बार ज़रूर ट्राई कीजिएगा। चलिए शुरू करती हूँ Peda बनाना। Peda बनाने के लिए सबसे पहले हम एक बोल में डाल देंगे डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा। यहाँ पर मैं एक कप डेसिकेटेड कोकोनट यानी कि नारियल का बुरादा डाली हूँ। अब इसमें हम डालेंगे आधा कप मिल्क। ये नॉर्मल टेम्परेचर का मिल्क है, ज़्यादा ठंडा मिल्क का यूज़ हम बिल्कुल नहीं करेंगे। अब इसे मिक्स करने के बाद ढक कर 10 मिनट के लिए रख देंगे। 10 मिनट हो चुका है। देखिए नारियल हल्का सा सोक कर लिया है मिल्क को। अब यहाँ पर मैं एक मिक्सी जार लूँगी। अब मिक्सी जार में इसे हम डाल देंगे। अब इसे हम ग्राइंड कर लेंगे। देखिए मैंने ग्राइंड कर ली हूँ। अब इसमें हम 2 चम्मच milk powder डालेंगे और इसे भी और एक बार हम ग्राइंड कर लेंगे। देखिए ग्राइंड मैंने कर लिया है, इसका पेस्ट एकदम तैयार है। अब इसे हम साइड में रख देते हैं। यहाँ पर मैं कढ़ाई में डाल दूंगी करीबन आधा कटोरी चीनी। आधा कटोरी चीनी डालने के बाद इसमें हम डालेंगे 2 चम्मच पानी और इसे अच्छी तरह से मिक्स करते हुए हमें चीनी को मेल्ट करना है। देखिए चीनी अच्छी तरह से मेल्ट हो चुका है। अब इसमें हम डालेंगे कलर के लिए येलो फूड कलर। आप चाहे तो बिना कलर का भी इसे बना सकते हैं, लेकिन कलर डालने से इसका टेस्ट में कोई फर्क नहीं आएगा, सिर्फ देखने में अच्छा लगेगा। जो हमने पेस्ट तैयार किया था नारियल और दूध का, इसे हम इसमें डाल देंगे। डालने के बाद इसे हम मिक्स कर लेंगे। ध्यान दीजिएगा कि एक कप नारियल का बुरादा के लिए हमने आधा कप दूध का यूज़ की थी और आधा कप चीनी का। और इसे मिक्स करते हुए हमें चलाते रहना है जब तक ना इसका मॉइस्चर ना चला जाए और ये एक डो का फॉर्म में ना आ जाए। देखिए ये डो का फॉर्म में आ चुका है। अब इसमें हम डालेंगे एक चम्मच घी। सिर्फ एक चम्मच ही घी इसमें हम ऐड करेंगे और इसे हम अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। गैस का फ्लेम लो रखकर ही अच्छी तरह से मिक्स कीजिएगा, हाई मत कीजिएगा, नहीं तो फिर नीचे से ये जलने का डर रहेगा। घी डालने से क्या होगा कि मिश्रण में एक चिकनाहट आएगा। देखिए मिश्रण हम लोग का एकदम तैयार है। अब गैस बंद करके इसे हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं। बिल्कुल ठंडा करना है इसे। देखिए बिल्कुल ठंडा हो चुका है। अब हाथों में थोड़ा सा घी ग्रीस कर लेंगे ताकि चिपके ना हाथों में, और थोड़ा सा पोर्शन लेकर एक पेड़े का शेप हम दे देंगे। इसका आप लड्डू भी बना सकते हैं। देखिए हम लोग का Peda बनकर तैयार है। अब इसके ऊपर हम एक बादाम रख देंगे ताकि देखने में और अच्छा लगे ये Peda. अब सारे पेड़े हम ऐसे ही बना लेंगे। सारे पेड़े मैंने बना ली हूँ, आप भी घर पे ट्राई कीजिएगा इसे। Thank you for watching.